सो अब हम एक्जाम्पल्स की हेल्प से देखे यह कि कैसे हम वन स्टेप सब्गुरूप टेस्ट को यूज करते हैं क्या प्रूफ करने के लिए सब्गुरूफ करने के लिए ठीक है देखो एक आपको सेट दे रखा है इसाग्रूप गुरूफ करने है अब हमें यह नहीं दिखाना की यह जो सेट है यह क्लोजर प्रॉपर्टी वेरिफाइब करता हो विद रिस्पेक्ट टू एडीशन ऑपरेशन हमेशा याद रपना है अपरेशन क्या है अब हमें यह नहीं दिखा हमें क्या दिखाना है वी विल यूज है वी विल यूज वन स्टेप सब्ग्रूप टेस्ट अब दिखान से देखो कैसे यूज करते हैं बहुत ही इजी है ठीक है दाट बाट इस वी नीड तो शो वी नीड तो शो पूर दिखाना है तो हम ये दिखाते हैं तो हम थे तो हमारा प्रूफ हो गया है with respect to one with the help of one step subgroup test तिर्फ यही दिखाना है ठीक है so पहले x और y तो ले हम क्या है x और y so let x and y is equal to x किसका element है h का h तो non empty set हमें दिखी रहा है it is non empty non empty होना बहुत ज़रूरी है ठीक है और यह complex number का ही subset a plus iota b ठीक है अब x कैसा होगा इसके element किस टाइप के है a plus iota b टाइप के ठीक है और जहां पे a और b किस से बिलॉंग कर रहे है q से x ले लेते है a1 plus iota b1 और y ले लेते है a2 plus iota b2 ठीक है x minus y निकाल लो x minus y कैसा आना चाहिए इस type का या आना चाहिए ठीक है क्या होगा बताओ a1 plus iota b1 minus a2 plus iota b2 क्या हो जाएगा इसको खोलोगे तो iota वाले अलग कर लो और constants अलग कर लो imaginary अलग कर लो real अलग कर लिया अलग ठीक है इसको बोल दो c1 इसको बोल दो c2 अब this should belongs to h कब अगर c1 और c2 भी h में होंगे अगर c1 और c2 belongs to q this implies a1 minus a2 मतलब की c1 भी किस से बिलॉंग करेगा q से similarly b1 b2 belongs to q इसका मतलब क्या हुआ किस से बिलॉंग करेगा q से बिलॉंग करेगा इसका मतलब जो c1 प्लस आयोटा c2 है किस से बिलॉंग करेगा x से x-y belongs to h hence h is a subgroup तो इतना समझने के लिए आपको time लगा otherwise one step से तो आप एक minute में दिखा दोगे कि yes यह सब ग्रूप है क्या करना है सिर्फ x y inverse दिखाना है यहां पर y inverse क्या था minus y था क्यों था minus y क्योंकि operation addition था ठीक है तो operation के according second वाले element का inverse निकलता है हमने a b inverse किया था तो हम यहां पर h के elements एवर बीट आपके थे तो इस टूक एक सेन्ड वाइड बहुत है सिंपल है ठीक हैं आप आजो next example पर है हुआ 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 है आध इस हुआ हुआ है यह ए हुआ हुआ है कई हुआ है झाल झाल